हेलो दोस्तों, आज मैं बात करूँगा इस टॉपिक पे कि ये जैसे जर्मनी जैसे देश हैं, इनके अंदर ओरिजिनल थिंकर्स और इतने सारे साइंटिस्ट्स ये कहाँ से आते हैं। जब मैं कई साल पहले जर्मनी आया तो मुझे ये फील होता था कि ये यहाँ के जो स्टूडेंट थे, जैसे मेरे कलीग्स थे, वो काफ़ी अलग थे, उनकी जो सोच थी काफ़ी इनोवेटिव और कॉन्फिडेंस उनका अलग ही था। तो मुझे अंदर से फील होता था और मैं सोचता था कि भी इनके अंदर ऐसा क्या अलग है। मतलब एग्जाम्पल के लिए अगर जैसे मैं एक्सपेरिमेंट कर रहा हूँ लैब में और उसके एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट मेरे अकॉर्डिंग नहीं आए जैसा मैंने सोचा था कि रिजल्ट ऐसे होंगे, तो पहली चीज़ जो मेरे दिमाग में आती थी वो थी कि भाई मेरे मैंने कुछ गलत कर दिया होगा एक्सपेरिमेंट में। लेकिन इनके जो यहाँ के स्टूडेंट थे वो अलग ही सोचते हैं, वो सोचते हैं कि वो जो रिजल्ट आया उसके बेस पे उसे अपनी नई थ्योरी बना लेते हैं, यही सोचते हैं नहीं कि भी हाँ कुछ गलत हो गया होगा। तो ऐसी सोच, इतना कॉन्फिडेंस ये कहाँ से आता है? तो मैं इसके बारे में सोचता था, तो मैंने चार पाँच मेन मैं इसके रीज़न सोचता था, तो उन्हीं के बारे में आज बात करेंगे। तो उनमें से जो पहला था मुझे लगता था वो था Language, क्योंकि इनके यहाँ ये सब कुछ जर्मन में ही करते हैं और जो प्रोफेसर होता है उसको भी जर्मन में बात करने में कोई दिक्कत नहीं होती, वो अपने स्टूडेंट के साथ हमेशा जर्मन में ही बात करता है। तो जब अपनी Language में, अपने डायलेक्ट में आप कोई कंसेप्ट्स के बारे में बात कर रहे हो तो उसकी जो अंडरस्टैंडिंग बनती है वो अलग ही बनती है। फॉरेन Language में आप मतलब उतना अच्छे से कन्वे अंदर से दिल के अंदर तक मतलब वो उसकी जो अंडरस्टैंडिंग बननी चाहिए वो नहीं बन पाती। तो जैसे मैं बात करूँ तो मैंने कभी science का डिस्कशन हिंदी में तो कभी नहीं किया, हरियाणवी में तो भूल ही जाओ। तो ये एक कारण था। दूसरा मुझे लगा कि इनके यहाँ जो छोटे छोटे कस्बों में छोटे छोटे कस्बों में भी जाओगे तो वहाँ पे फेमस पुरानी यूनिवर्सिटीज मिलेंगी जिसके अंदर बड़े बड़े साइंटिस्ट ने कुछ डिस्कवरीज करी हैं, उनके स्टैचू मिलेंगे या बोर्ड लगा मिलेगा कि यहाँ इस बिल्डिंग में इस साइंटिस्ट ने ये डिस्कवरी करी थी। ऐसे साइंटिस्ट जिनके नाम हम टेक्स्ट बुक्स में पढ़ते हैं। तो उसको देख के लगता है यार ये तो बहुत ही मतलब छोटी सी जगह है और यहाँ पे इतने बड़े साइंटिस्ट ने इतनी बड़ी काम की थी, जगह जगह मतलब आप उनको रेगुलर देखते हो, तो उससे भी थोड़ा सा लगता है ये साइंटिस्ट science करना मतलब इतनी बड़ी चीज़ नहीं है। और तीसरी चीज़ जो मुझे लगी वो थी जैसे साइंटिस्ट के नाम। अब साइंटिस्ट के नाम क्या हैं, अब जैसे पढ़ोगे टेक्स्ट बुक्स में तो जर्मन साइंटिस्ट के नाम है Heisenberg, Albert Einstein, Max Planck. तो इस तरह के जो नाम हैं उनको देख के ही हमें लगता है कि भाई ये तो कोई बड़ी कोई बाहर की चीज़ है, साइंटिस्ट तो हमारे यहाँ तो मतलब ये चीज़ तो है ही नहीं हमारी तो।
और इनके यहाँ ये नाम कॉमन है, आज भी अल्बर्ट नाम के बहुत सारे लड़के हैं, मैक्स नाम के बहुत हैं, तो ये सब कॉमन नाम है, इनके लिए कोई अलग नहीं है। अगर हम यही साइंटिस्ट हमारे यहाँ हुए होते और इनके नाम वो होते जो मतलब आज से सौ साल पहले हमारे जो दादा वगैरह के नाम होते थे कि भाई भरतू, रामफल, हैं, दिलीप, इस टाइप के जो नाम हमारे यहाँ गाँव में होते हैं, वो अगर इनके नाम होते तो हमें ऐसी फीलिंग आती कि भाई ये तो बस घर की चीज़ है, ये कुछ अलग चीज़ नहीं है। तो ये नाम से भी मुझे ऐसा लगता है कि साइकोलॉजिकल जो इम्पैक्ट है डीप माइंड के अंदर वो हो जाता है। तो ये दो तीन पॉइंट तो थे हिस्टोरिकल जो है जिनको हम चेंज नहीं कर सकते। और इसके ऊपर जो मेन पॉइंट था वो था स्कूलिंग का, जो मुझे लगता था। अब स्कूलिंग हमारे वहाँ जैसी है सबको पता है, काफ़ी मूवीज़ वगैरह में भी इसके ऊपर ऑलरेडी डिस्कशन हो गया है, जैसे थ्री इडियट्स मूवी में काफ़ी अच्छे से दिखाया गया है। लेकिन मैं पर्सनल एक्सपीरियंस जैसे शेयर करूँगा तो जैसे थ्री इडियट मूवी में एक सीन था वो जो मशीन की डेफिनेशन वाला, तो मशीन की डेफिनेशन क्या है उसको वो अच्छे सिंपल वर्ड्स में बता रहा था, तो टीचर ने उसको माना नहीं था। यही इंसिडेंट्स अब मूवी में देख लगता है चलो कॉमेडी के लिए दिखाया है, लेकिन नहीं, कॉमेडी के लिए नहीं है, वो बहुत हर स्कूल, बहुत स्कूलों में ऐसा हुआ है, होता है। मैं अपने उस बताऊँ एक्सपीरियंस में बताऊँ तो जब हम इलेवेंथ क्लास में थे जैसे, तो केमिस्ट्री टीचर ने एक स्टूडेंट से पूछा कि भाई मॉलिक्यूल की डेफिनेशन बताओ। अब वो स्टूडेंट खड़ा होके कई मिनट तक करता रहा, मॉलिक्यूल इज, मॉलिक्यूल इज. अब मैं उसको, वो अच्छा स्टूडेंट था, टेंथ में उसने अच्छे मार्क्स के साथ आया था वो, और लेकिन उसको डेफिनेशन याद नहीं है, उसके दिमाग में वो डेफिनेशन आ, या आ नहीं रही उस टाइम पे, तो टीचर ने उसको ऐसे ही मतलब डांट के बैठा दिया है। अनफॉर्चुनेटली टीचर ने उससे ये नहीं पूछा कि भी तुम्हें इस चीज़ की अंडरस्टैंडिंग है या नहीं है कि मॉलिक्यूल क्या है। अब देखा जाए तो मॉलिक्यूल जो है कुछ भी नहीं होता। मॉलिक्यूल एक सिंपल उसमें समझाएँ तो जैसे कोई केमिकल है, वो जैसे पानी है, तो पानी को अगर छोटी छोटी यूनिट में देखो तो पानी बना है दो हाइड्रोजन और एक ऑक्सीजन के मिलने से, तो इसको H2O इसका केमिकल फार्मूला बनता है। तो जो H2O है वो मतलब मॉलिक्यूल है, मॉलिक्यूल उसको पानी को मतलब और नीचे नहीं तोड़ सकते उससे। H2O को अगर तोड़ोगे तो हाइड्रोजन एक अलग चीज़ बन जाएगी, ऑक्सीजन अलग चीज़ बन जाएगी। जो पानी की सबसे छोटी यूनिट है H2O, तो वो है उसका मॉलिक्यूल। अगर इसको समझाओ तो एक अनपढ़ आदमी भी समझ सकता है, लेकिन वो डेफिनेशन याद करना, मतलब वो उसको याद करवाना तो एक, एक मतलब वो बिल्कुल अजीब सा ही है कि आपका ओरिजिनल कुछ उसमें है ही नहीं, समझना कुछ है ही नहीं। तो ये चार पांच पॉइंट थे जो मुझे लगे कि इन्होंने हमारी जो ओरिजिनलिटी है बिल्कुल एक तरह से ख़त्म कर दी, और अब हम मैनेज कर रहे हैं किसी तरह। तो ऐसे ही पॉइंट मैं डिस्कस करता रहूँगा। Thank you.